इस क्वेश्चन में बच्चों एंगल फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो आपको सबसे पहले ये चेक करना है कि जो दोनों लाइन का गिवन इक्वेशन है वो स्टैंडर्ड फॉर्म में है या नहीं है। नहीं है तो कन्वर्ट कीजिए। कौन सा स्टैंडर्ड फॉर्म होता है, x minus x one upon a one equals to y minus y one upon b one equals to z minus z one upon c one, वो वाले फॉर्मेट में। तो इसको कन्वर्ट कर लेते हैं। तो एक्स अपॉन क्या हो जाएगा one by two equals to y upon क्या हो जाएगा one by three equals to z upon क्या हो जाएगा माइनस वन। दूसरा वाला कैसे कन्वर्ट करेंगे, x upon one by six equals to y upon minus one equals to z upon minus one by four बच्चों, ठीक है। अब ये कन्वर्ट हो गया। अब मेरे को एंगल निकालने के लिए सिर्फ डायरेक्शन रेशियो का जरूरत होता है, तो पहले फॉर्मूला लिख लेंगे एंगल फाइंड आउट करने का। तो चलिए अब ए वन ए टू सबका वैल्यू यहाँ पे पुट करते हैं। अब देखो बच्चों यहाँ पे एक ट्रिक बताता हूँ, डिनोमिनेटर को भी सॉल्व मत करो, न्यूमरेटर को पहले देख लो वो जीरो आ रहा है या नहीं आ रहा। पहले न्यूमरेटर वाला पार्ट सॉल्व करते हैं। क्यों सॉल्व करते हैं, क्योंकि यहाँ पे हिंट दे रहा है, क्योंकि ये भी पॉजिटिव में है, ये भी पॉजिटिव में है, ठीक है बच्चों, और ये नेगेटिव में है। तो अगर मैं ऐड करके इससे सब्ट्रैक्ट करता हूँ, अगर जीरो बन जाता है तो हमारा काम ही बन जाएगा। तो चलिए करते हैं उसको। हमारे पास स्पेस नहीं है बच्चों, तो यहाँ पे कर देता हूँ मैं। तो मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो गया वन पॉइंट ट्वेल्व और ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो प्लस वन अपॉन फोर हो गया, ठीक है। एलसीएम लेंगे ट्वेल्व हो गया तो वन प्लस फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, तो ये हो गया फोर अपॉन ट्वेल्व और ये हो गया वन अपॉन थ्री। अरे वाह, ये वन अपॉन थ्री, ये माइनस वन अपॉन थ्री, तो न्यूमरेटर क्या हो जाएगा जीरो, तो डिनोमिनेटर तो सॉल्व ही नहीं करना है। तो इट मीन्स क्या हुआ बच्चों, यहाँ पे हो गया cos theta equals to zero. तो कॉस जीरो कब होता है, 90 डिग्री पे। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। तो कैसा लगा वीडियो कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करके बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।